Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं कुछ मीठा, झटपट से तैयार करेंगे। आज हम बनाएंगे RASMALAI, बिल्कुल हलवाई स्टाइल पर वो बनाएंगे हम ब्रेड के साथ। छेना, पनीर, मावा, इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फिर देखते हैं इसे हम किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, फ्लेम ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी और कढ़ाई में डाल दिया है एक लीटर दूध, फुल क्रीम दूध है। तो इसे हम करेंगे अच्छी तरह से बॉयल। तो इसे हमें चलाते रहना है। फ्लेम अभी मैंने बिल्कुल हाई की है क्योंकि इसमें बॉयल अभी तक आया नहीं है। तो बॉयल आने तक इसे हमें इसी तरह से चलाते रहेंगे और वेट करते हैं बॉयल आने तक का। और बहुत बढ़िया हमें RASMALAI मिलने वाली है और बनाएंगे ब्रेड के साथ, बिल्कुल नया तरीका है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। जब भी आपका मीठा खाने का दिल करे, फटाफट इस तरह से RASMALAI बना के खाइए। आप हलवाई की RASMALAI भूल जाएंगे और बार-बार इसी RASMALAI को बनाएंगे। तो वेट करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बॉयल आ चुका है दूध में और इस समय मैं फ्लेम इसकी कर दूंगी बिल्कुल मीडियम। मीडियम फ्लेम पर इसे हमें दूध को रिड्यूस करना है क्योंकि हाई फ्लेम पर तो ये बार-बार बाहर आएगा दूध, तो बार बार हमें काफ़ी सतर्क रहना पड़ेगा। तो मीडियम फ्लेम पर ये अच्छी तरह से बॉयल होता रहेगा और पर चलाना हमें ज़रूर है, इसे चलाते रहना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो वो जो ऊपर मलाई आ जाती है ना, तो वो जमती जाएगी और वो अच्छी नहीं लगेगी हमारी जो RASMALAI बनेगी। तो इसे देखिए काफ़ी रिड्यूस हो चुका है, दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं दूध को उबलते हुए। तो इसी तरह से मैं चलाती जा रही हूँ और दूध पकता जा रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कलर, चुटकी भर कलर, केसर का कलर। तो केसर डाल देते हैं इसमें। आप वैसे इसमें फूड कलर डाल सकते हैं, येलो कलर डाल दीजिए, हल्दी डाल दीजिए। तो मैं थोड़ा सा केसर डालूंगी, इससे बहुत बढ़िया कलर आ जाएगा इसमें। अगर थोड़ा हल्का लगेगा तो मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी भी डाल दूंगी, उससे भी बहुत बढ़िया कलर आ जाता है इसमें। और साथ में डाल देते हैं इसमें चीनी, चार बड़े चम्मच मैंने लिए हैं चीनी के। तो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा चीनी कर सकते हैं। वैसे चार चम्मच काफ़ी है इसमें चीनी, क्योंकि एक लीटर दूध है, अभी काफ़ी रिड्यूस होगा, तो इतना मीठा काफ़ी है इसमें, ज़्यादा मीठा भी अच्छा नहीं लगता। तो इसे और थोड़ा सा पका लेते हैं। तो कलर आना स्टार्ट हो चुका है, ये देखिए। तो थोड़ा सा मैं इसे और पकाऊंगी, थोड़ी सी और इसे थिक करेंगे, ज़्यादा थिक नहीं करना हमें इसे।
तो ये देखिए, बस इतना ही हमें इसे ठीक करना है। बहुत बढ़िया हमारी ये रबड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए, बस इससे ज़्यादा हम इसे और नहीं पकाएंगे। तो रबड़ी तो हो गई हमारी बिल्कुल तैयार। अगर रबड़ी पहले बनी हो ना RASMALAI बनाने के लिए, तो हमें सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं RASMALAI तैयार करने के लिए। तो आप इस तरह से कीजिए कि रबड़ी हमें हमेशा पहले बना कर रख लीजिएगा। अगर टाइम है तो उसी समय बना लीजिएगा। तो इसे मैं ठंडा करने के लिए साइड पर रख देती हूँ और बाकी का देख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये दूध लिया है, इसमें काफ़ी मोटी मलाई आई हुई है और ये मलाई हमें चाहिए, तो निकाल लेते हैं मलाई को। बहुत ही टेस्टी हमारी RASMALAI बनकर तैयार होगी। तो मलाई भी इसमें काफ़ी जा रही है, रबड़ी भी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो लीजिए, मलाई किस तरह से अच्छी आए दूध पर, ये भी वीडियो मैंने अपलोड की हुई है, आप चैनल पर देख सकते हैं। तो इसे रख देते हैं साइड पर दूध को, और ये मलाई हम थोड़ी सी मिक्स करते हैं, इसमें डाल देते हैं ड्राई फ्रूट। ये मैंने काजू और बादाम लिए हैं। साथ में मैं डाल दूँगी एक चम्मच पाउडर शुगर, डाल देते हैं वो भी। और मैंने हरी इलायची को क्रश करके लिया है, चार हरी इलायची मैंने क्रश की हैं, इसे भी मिक्स कर देते हैं बढ़िया फ्लेवर के लिए। और इन सभी चीज़ों को अब अच्छी तरह से हमें मलाई में मिक्स करना है। और ये हो गई हमारी स्टफिंग तैयार। तो सोचिए आप, अगर स्टफिंग इतनी टेस्टी है तो RASMALAI कितनी टेस्टी होगी, नहीं सोचिए। तो अब हम लेंगे ब्रेड, क्योंकि हम ब्रेड की RASMALAI बना रहे हैं। तो इसके कॉर्नर्स मैंने काट दिए हैं, कॉर्नर्स हमें नहीं चाहिए इसके। अब मैं पानी लूँगी एक प्लेट पर और उसमें इस ब्रेड को करेंगे डिप इस तरह से, और उसे अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। पानी नहीं रहना चाहिए इसमें ब्रेड में बिल्कुल भी। तो अच्छी तरह से इसे निचोड़ना है हमें। ब्रेड हो जाएगी सॉफ्ट। तो ये देखिए, ब्रेड तो वैसे पहले से ही अच्छी तरह से कुक हुई होती है, पकी हुई होती है, बेक की हुई होती है, तो इसमें हमें ज़्यादा और मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम स्टफिंग लेंगे मलाई वाली और इसमें रख देंगे। डेढ़ चम्मच के करीब मैं स्टफिंग इसमें रख दूँगी। तो अब इसे क्या करेंगे, अब इसे करेंगे फोल्ड। चारों कॉर्नर हमें इसे अच्छी तरह से अंदर की साइड इस तरह से फोल्ड करने हैं बस। और इसे बिल्कुल हल्के हाथ से ना दबाते हुए इसे हमें टिक्की की शेप दे देनी है इस तरह से, हल्के हाथ से, ज़ोर से नहीं इसे दबाना, नहीं तो ये टूट जाएगी, क्योंकि बहुत सॉफ्ट होती है RASMALAI. और इसे हल्के हाथ से इसी तरह से शेप देते हुए देखिए टिक्की का रूप दे दिया ना मैंने इसे, बस इसी तरह से करना है।
तो ये एक RASMALAI हमारी तैयार हो चुकी है। रख देते हैं इसे प्लेट पर जिसे हम सर्व करेंगे। और इसी तरह से मैं दूसरी ब्रेड भी लूँगी और उसे भी पानी में डिप कर देंगे। अच्छी तरह से निचोड़ेंगे, अच्छी तरह से। थोड़ी सी टूट भी जाएगी तो कोई बात नहीं, अच्छी तरह से चिपक जाती है। तो फिर इसमें डेढ़ चम्मच मलाई का रखेंगे। काफ़ी सारे उसमें ड्राई फ्रूट्स भी हैं, चीनी भी है, हरी इलायची भी है। बहुत ही फ्लेवर, ज़बरदस्त फ्लेवरफुल हमारी रबड़ी बनकर तैयार हुई है। तो ये सभी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी तो हमारी RASMALAI तो बहुत बढ़िया बनेगी। तो ये देखिए, इसे हल्के हाथ से बिल्कुल हमें दबाते हुए इसे टिक्की की शेप देनी है इस तरह से। टिक्की की शेप कह लीजिए, कचौड़ी की शेप कह लीजिए। तो ये देखिए, ये भी हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से मैं बाकी की भी तैयार कर लूँगी, तो वो भी आपको दिखाती हूँ मैं। बहुत ही आसान रेसिपी है फ्रेंड्स। रबड़ी अगर तैयार हो तो पाँच मिनट भी नहीं लगते हमारी ये RASMALAI बनाने को। तो ये लीजिए, ये भी हमारी बिल्कुल तैयार है। तो चारों मैंने बनाकर रख ली हैं प्लेट में। तो अब क्या करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे ठंडी ठंडी रबड़ी। तो मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर दी है रबड़ी और बिल्कुल ठंडी चिल्ड हो गई है क्योंकि मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था। तो डाल देते हैं इसके ऊपर अब। वाह वाह, क्या बात है। देख रहे हैं ना आप, कितनी गाढ़ी गाढ़ी रबड़ी, मज़ेदार, स्टफिंग भी ज़बरदस्त। अब इसके ऊपर गार्निश कर देते हैं पिस्ते के साथ। तो लीजिए, हमारी RASMALAI बिल्कुल तैयार है। तो कैसी लगी फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो? अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक आपने अगर इसे चैनल, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से मैं अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लेकर आती रहूँगी और आप पसंद करते रहिएगा। तो मैं आपको थोड़ी सी तोड़ कर भी दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट बनी है हमारी ये RASMALAI. हलवाई की RASMALAI आप खाना भूल जाएंगे अगर आप इस तरह से घर पर ब्रेड की RASMALAI बनाएंगे तो। ये देखिए, तो मैं तो करने वाली हूँ एंजॉय, मैं तो खाने वाली हूँ। तो आप भी इस तरह से बनाइए और खाइए और सभी को खिलाइए। तो दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।